हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं SK Verma। आज की जो वीडियो रहेगी वह रहेगी क्लास ट्वेल्थ के लिए, और क्लास ट्वेल्थ में आज हम करने वाले हैं Geography सब्जेक्ट को। Geography यानी भूगोल विषय को आज हम करने वाले हैं। और Geography में आज हम करेंगे आपकी जो बुक है भारत लोग और अर्थव्यवस्था, अर्थव्यवस्था, इस बुक का आज हम करने वाले हैं chapter number second, chapter number second, अध्याय दो, और इस अध्याय का नाम है प्रवास। और ये जो वीडियो रहेगी ये हमारी जो सीरीज है आपकी दस का दम, दस का दम, इस सीरीज के अंतर्गत आज ये वीडियो रहने वाली है। यानी हम इसके अंदर दस मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्नों को आपके साथ शेयर करेंगे जो कि आपके सेकंड अध्याय से जुड़े हुए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, question number one. Question number one है भिलाई इस्पात संयंत्र, भिलाई इस्पात संयंत्र कहाँ स्थित है? भिलाई इस्पात संयंत्र कहाँ स्थित है या किस राज्य में स्थित है? तो सही आंसर है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़। भिलाई इस्पात संयंत्र कहाँ स्थित है? छत्तीसगढ़ में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो, सिंदरी, सिंदरी नामक जगह, सिंदरी नामक जगह किस राज्य में स्थित है? तो सही आंसर है सिंदरी जो है झारखंड में स्थित है। कहाँ स्थित है? झारखंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड, प्रवास जो है उसे, प्रवास को भारत की, भारत की प्रथम, भारत की प्रथम संचालित जनगणना, भारत की प्रथम संचालित जनगणना में ही दर्ज करना आरंभ कर दिया गया था। यानी जो प्रवास है उसे भारत की प्रथम संचालित जनगणना से ही दर्ज करना आरंभ कर दिया था। और आपको बताना है कि भारत की ये प्रथम संचालित जनगणना किस सन में प्रारंभ हुई, किस सन में भारत की प्रथम संचालित जनगणना किस सन से स्टार्ट हुई? तो जो सही आंसर है अठारह सौ इक्यासी, अठारह सौ इक्यासी ईस्वी। मतलब जो अठारह सौ इक्यासी से शुरू हुई थी भारत की प्रथम संचालित जनगणना, उसी से ही प्रवास टॉपिक को साथ में जोड़ दिया गया था, यानी प्रवास के आंकड़े शामिल करना शुरू कर दिया गया था। चलिए आगे question number four, question number four, आंतरिक, आंतरिक प्रवास, आंतरिक प्रवास के अंतर्गत चार धाराएं हैं। आंतरिक प्रवास के अंतर्गत चार धाराएं हैं। आपको बताना है किस धारा के अंतर्गत, किस धारा के अंतर्गत स्त्रियों का प्रवास सर्वाधिक हुआ है। स्त्रियों का प्रवास सर्वाधिक हुआ है। स्त्रियों का प्रवास क्या हुआ है? सर्वाधिक। यानी आंतरिक प्रवास की अगर हम चार धाराएं माने तो किस धारा के अंदर स्त्रियों का प्रवास सर्वाधिक हुआ है? तो सही आंसर है ग्रामीण से ग्रामीण, यानी ग्रामीण टू ग्रामीण सर्वाधिक प्रवास हुआ है। और चार धाराएं अगर आपको नहीं पता तो बता देते हैं, ग्रामीण से ग्रामीण, ग्रामीण से नगरीय, नगरीय से ग्रामीण और नगरीय से नगरीय, ये चार धाराएं हैं। तो सर्वाधिक ग्रामीण से ग्रामीण स्त्रियों का प्रवास हुआ है। Next question number five, question number five है जनगणना 2011, जनगणना 2011 के अकॉर्डिंग भारत में, भारत में अन्य देशों से कितने व्यक्तियों का प्रवास हुआ है? 2011 की जनगणना के अकॉर्डिंग भारत के अंदर, भारत के अंतर्गत अन्य देशों से कितने व्यक्तियों का प्रवास हुआ है? प्रवास हुआ है। तो सही आंसर देखिए, सही आंसर है पचास लाख। पचास लाख व्यक्तियों का प्रवास जो हुआ है वह 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स, प्रवासियों के मामले में, प्रवासियों के मामले में वह कौन सा राज्य है जो सूची में प्रथम स्थान पर है? सूची में प्रथम स्थान रखता है, यानी प्रवासियों के अंतर्गत वह कौन सा राज्य है जो सूची में प्रथम स्थान पर है? तो यह आंसर है सर्वाधिक प्रवासी आते हैं महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र सर्वाधिक प्रवासी आपको कहाँ मिलेंगे? महाराष्ट्र में मिलेंगे। Next question number seven, question number seven है प्रतिकर्ष कारक किसे कहते हैं? प्रतिकर्ष कारक किसे कहते हैं? तो सही आंसर है इसे कहा जाता है पुश फैक्टर। पुश का मतलब होता है धकेलना। तो यानी वह कारक वह कारक जो लोगों के निवास स्थान और उद्गम को छुड़वाने का कारण बनते हैं, छुड़वाने का कारण, धकेलने का कारण बनते हैं। यानी किसी व्यक्ति का मान लो यहाँ जन्म हुआ है, यह उसका निवास स्थान है, यही उसका उद्गम स्थान है, और किसी रीजन से वो उसे ये घर छोड़ना पड़े, कोई कारण से वह नहीं छोड़ना चाहता लेकिन मजबूरी से छोड़ना पड़े, तो छुड़वाने का जो कारण बनते हैं वही कौन से कारक हैं? प्रतिकर्ष कारक हैं। यानी व्यक्ति खुश होकर नहीं जा रहा होता है, मजबूरी में छोड़ के जा रहा होता है, तो वो कारण प्रतिकर्ष कारक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट, अपकर्ष कारक किसे कहते हैं? अपकर्ष कारक किसे कहते हैं? पहला था प्रतिकर्ष कारक, अब है अपकर्ष कारक। अपकर्ष का जो सही आंसर है पुल फैक्टर। पुल फैक्टर। देखिए दोनों में अंतर है। यहाँ मजबूरी से घर छोड़ना पड़ा प्रतिकर्ष, अपकर्ष में अपनी मर्जी से घर छोड़ के जा रहा है, उसे किसी शहर या किसी जगह के प्रति उसका आकर्षण पैदा हो रहा है, कोई शहर उसको आकर्षित कर रहा है। मान लो कोई व्यक्ति की यहाँ गांव में निवास कर रहा था और उसे जैसे दिल्ली जैसा शहर ने उसे आकर्षित किया है, मुंबई जैसे शहर ने उसे आकर्षित किया, तो वह ये अपना घर छोड़ के यहाँ अपनी मर्जी से जा रहा है खुशी खुशी, तो अपनी मर्जी से जा रहा है तो अपकर्ष कारक, और मजबूरी से जा रहा है प्रतिकर्ष कारक। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन, मान लो कोई उद्गम प्रदेश है, उद्गम प्रदेश का मतलब जहाँ से कोई व्यक्ति का जन्म हुआ है, और उद्गम प्रदेश के लिए वह व्यक्ति जो बाहर गया हुआ है वह क्या भेज रहा है? हुंडी भेज रहा है। और उद्गम प्रदेश के लिए मुख्य लाभ यही है, मुख्य लाभ प्रवासियों द्वारा भेजी गई हुंडी है। यानी जैसे कोई व्यक्ति यहाँ से पैदा हुआ, वह उद्गम प्रदेश है और बाहर काम कर रहा है, वहाँ से हुंडी भेज रहा है, मतलब पैसे भेज रहा है, तो उद्गम प्रदेश के लिए ये फ़ायदे का सौदा है। तो उद्गम प्रदेश के लिए मुख्य लाभ प्रवासियों द्वारा भेजी गई हुंडी है। तो आपको ये बताना है ये किस तरह का परिणाम है, यह किस तरह का परिणाम है, ये प्रवास का किस तरीके का परिणाम है। ये देखो, ये हुंडी तभी आई जब व्यक्ति का प्रवास हुआ, पर ये प्रवास का कौन सा परिमाण है, परिणाम है, ये बताना है आपको। तो सही जो आंसर है यह आर्थिक परिणाम है, आर्थिक परिणाम। यानी आपसे कोई पूछे प्रवास का एक आर्थिक परिणाम लिखिए, तो आप कहो उद्गम प्रदेश के लिए जो मुख्य लाभ है वह प्रवासियों द्वारा भेजी गई हुंडी है, यह प्रवास का आर्थिक परिणाम है। ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन, देखो, ग्रामीण से जब लोग कहाँ आते हैं? नगरों में आते हैं, नगरों में आते हैं। तो जब ग्रामीण से लोग नगरीय प्रवास करते हैं, मतलब गांव से नगरों में आते हैं, इसके कारण क्या होता है? इसके कारण जो नगरीय क्षेत्र हैं, नगरीय क्षेत्र हैं, नगरीय क्षेत्र हैं, उनमें उनमें जो लोग रह रहे हैं, उनकी जो सामाजिक संरचना है, सामाजिक संरचना है या फिर भौतिक संरचना है, भौतिक अवसंरचना है, अवसंरचना है, उस पर दबाव पड़ता है। उस पर क्या पड़ता है? दबाव पड़ता है। दोबारा से देखिए क्या कहना चाहता हूँ। मैं कहना चाहता हूँ कि नगरीय, ग्रामीण से नगरीय, ग्रामीण से नगरीय प्रवास के कारण लोगों का अति संकुलन नगरीय क्षेत्रों में वर्तमान सामाजिक अवसंरचना, सामाजिक और भौतिक अवसंरचना पर दबाव डालता है, दबाव डालता है। कहने का मतलब, मान लो ये गांव था, ये शहर है, यहाँ पहले मान लो सौ लोग थे और ये बहुत सारे गांव से एक एक लोग भी आए, तो यहाँ मान लो सौ से बढ़ के एक सौ दस लोग हो गए। तो एक तरीके से यहाँ जो शहर में संसाधन है उन पर दबाव पड़ेगा, यहाँ की ज़मीन उन पर दबाव पड़ेगा। मतलब पहले अगर मान लो बड़ा था तो अब घर क्या होते जाएंगे, छोटे होते जाएंगे। पहले कोई चीज़ को दस व्यक्ति यूज़ कर रहे थे, अब उसी को पंद्रह व्यक्ति यूज़ करेंगे। तो मतलब भौतिक संसाधनों और सामाजिक संरचना पर क्या पड़ेगा, दबाव पड़ेगा। आपको ये बताना है कि ये स्टेटमेंट है ये प्रवास का किस तरह का परिणाम है। तो इस पर, इस कारण को बताना है, ये परिणाम को बताना है किस तरह का परिणाम है। तो सही आंसर है यह है पर्यावरणीय, पर्यावरणीय परिणाम, पर्यावरणीय परिणाम। तो प्रश्न ये पूछा जा सकता है कि प्रवास का एक पर्यावरणीय परिणाम लिखिए। तो आप कह सकते हो कि ग्रामों से जब लोग शहरों में जाते हैं तो शहरों की सामाजिक और भौतिक अवसंरचना पर क्या बढ़ता है, दबाव पड़ता है। यह यह प्रवास का कैसा परिणाम है, यह प्रवास का पर्यावरणीय परिणाम है। तो डियर स्टूडेंट, यह थे आज के दस कदम सीरीज के अंतर्गत क्लास ट्वेल्थ के लिए Geography विषय के लिए भारत की लोग और अर्थव्यवस्था बुक का चैप्टर नंबर सेकंड के टॉपिक के दस मोस्ट इम्पोर्टेंट पर्सन। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके जरूर बताएं। और हमारी अगली वीडियो के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। आज की इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट एक अन्य वीडियो फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।